नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है नवरात्र में एक ऐसा मंत्र जो कि आपको जो है सभी असफलताओं से भी सफलता निकाल कर देगा। आपके जीवन में आपको उन सभी उपलब्धियों की प्राप्ति होगी जिनकी कामना आप करते हैं। हमारे जीवन में नौ ग्रह जो होते हैं उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। आप सभी सदैव देखेंगे कि किसी ग्रह के दुष्प्रभाव से ही हमारे जीवन में जो है धन की हानि होती है या विद्या की हानि होती है, बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है और हम जीवन में कोई ऐसे कार्य कर देते हैं जिसका सामाजिक स्तर पर हमें जो है दुख भोगना पड़ता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपको केवल एक ही मंत्र ऐसा दे दिया जाए जिसको आप सिद्ध कर लें, क्योंकि नवरात्र जो नौ दिन होते हैं शक्ति के स्वरूप के नौ दिन होते हैं, हर दिन का अपना एक महत्व होता है, परंतु अगर यहाँ पर आपको एक ही मंत्र ऐसा दे दिया जाए जो कि आप जीवन भर उसका उच्चारण करें, क्योंकि नौ दिनों में अगर आप लगातार इसका प्रयोग करेंगे तो वो अपने आप ही जागृत हो जाएगा मंत्र। और मंत्र जागृत होने के बाद जो है जब आप उसका प्रयोग करने लगेंगे तो जब भी आपको असफलता मिलती है या कोई कार्य आपका अटकता है या आपको लगता है कि शत्रु बाधा हो रही है, रोग हो रहे हैं, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही, या आपकी कोई भी इच्छा हो, आप इस इसे जो है संपूर्ण इच्छाओं की प्राप्ति के लिए जो एक अचूक मंत्र होता है उस तरह से भी इसे जो है स्वीकार सकते हैं। दुर्गा उपासना भक्ति के साथ ऐसी शक्ति देने वाली मानी गई है जो दुर्गति करने वाले तमाम बुरे विचार, दुर्गुण तथा दोष जो होते हैं उनका शमन करती है। इसलिए दुर्गा को जो है कभी भी आप पुकारते हैं या माता रानी को जब भी आप मन से पुकारते हैं तो सदैव शक्ति जो है आप अपने अंदर भी भीतर करेंगे तथा आपकी जो मानसिक चिंता है उनसे भी आपको जो है राहत मिलेगी। शास्त्रों में जो है बताया गया है माता दुर्गा की उपासना के लिए एक आठ अक्षर का एक अद्भुत मंत्र, जो कि इस मंत्र को जब उच्चारण करते हैं तो आपको अचूक शक्ति और कई प्रकार की ऐसी सिद्धियां भी प्राप्त होने लगती हैं जिसकी आप कामना भी या आप सोच भी नहीं सकते, ऐसी इच्छाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। तो भाइयों और बहनों, जो मंत्र है वो मैं यहाँ उच्चारण करके भी आपको बता दूंगी और साथ में डिस्क्रिप्शन में hindi तथा इंग्लिश दोनों में लिख दूंगी ताकि आप वहाँ से उतार कर जो है इसका नियमित पाठ कर सकते हैं। ये जो पाठ है आपको नवरात्र में शुरू करना है। पहले दिन से अगर आप घट स्थापना करते हैं, चौकी स्थापना करते हैं तब भी आप कर सकते हैं, और अगर आप नहीं करते हैं तब भी आप जो है माता रानी की फ़ोटो या चित्र के सामने बैठकर या मूर्ति हो या जैसा आपका मंदिर हो वहाँ पर बैठकर जो है पूर्व मुखी होकर, यानी आपको पूर्व की दिशा में मुख कर कर इस मंत्र का उच्चारण करना है। आप 108 बार इसका उच्चारण करेंगे। स्फटिक की माला हो तो बहुत ही शुभ रहेगा, अन्यथा आप जो है बिना माला के भी इसका उच्चारण कर सकते हैं। 108 जो है नियम बताया गया है, परंतु आप बढ़ोतरी में भी ये जो है उच्चारण कर सकते हैं यथाशक्ति। जैसे अगर आपको लगता है कि आप, परंतु नियम जो पहले दिन आप जिस जितनी मात्रा या जितनी संख्या का नियम बताएं बनाएंगे उतनी ही संख्या आपको नौ दिनों तक इसका उच्चारण करना है। नौ दिनों के बाद में जो है आप डेली जब करेंगे तब केवल 108 बार ही इस मंत्र का उच्चारण आपको करना है। तो मंत्र किस प्रकार है? मंत्र है ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। बहुत आसान ये आठ अक्षरी मंत्र है, परंतु इसके जो चमत्कार हैं आपको देखने को मिलेंगे। आप फिर से अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, परंतु हम डिस्क्रिप्शन में भी ये जो मंत्र है आपको लिख कर दे देंगे। मंत्र है ॐ ह्रीं दुं दुर्गायै नमः। इसके अलावा आज नवरात्र, क्योंकि नवरात्र में हम नौ शक्तियों की उपासना करते हैं, इसके अलावा आप जो है ये भी देखेंगे कि नौ दिनों तक जब आप पूजा पाठ कर रहे हैं तो माता रानी को कौन से जो है आप भोग लगाएं या आप कौन से जो है पूजा पाठ के समय पर ध्यान रखें। तो अगर आपको पता होता है कि नौ दिनों तक आपको लगातार कौन से भोग लगाने हैं, तब भी आपकी मनोकामनाएं जो हैं बिना किसी सिद्धि के या बिना किसी मंत्र के भी पूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि माता रानी जो है आपकी भक्ति और आपके व्यवहार को देखकर भी आपको आशीर्वाद जो है प्रदान कर देती हैं। तो क्योंकि हम अब नौ दिनों तक जब हम पूजा पाठ करेंगे तो प्रथम जो है माता शैलपुत्री अच्छी सेहत के लिए हर प्रकार के भय से मुक्ति दिलाने वाली माता है माँ शैलपुत्री। इनकी आराधना से स्थिर आरोग्य तथा जीवन जो है आपका निडर होता है, किसी भी प्रकार का भय नहीं लगता है, व्यक्ति चुनौतियों से कभी भी नहीं घबराता है और उसका सामना किसी भी बड़ी चीज़ से हो जाए वो हमेशा जो है जीत को हासिल करता है। ये उन सभी के लिए है जो कि किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या जो सरकारी नौकरी की कामना करते हैं, तो उनके लिए जो है माँ शैलपुत्री की आराधना करना बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा। इसके अलावा आपको जो माँ शैलपुत्री को भोग लगाना है वो होगा गाय का दूध जो होता है आप उसका भोग लगाएंगे, और बर्तन जो है चांदी का, पीतल का ले सकते हैं, स्टील का बर्तन ले सकते हैं, परंतु आपको भूलकर भी कांच का और प्लास्टिक का बर्तन जो है भोग लगाने के लिए नहीं उपयोग में लाना है। इसके अलावा द्वितीय दिन जो होता है माता ब्रह्मचारिणी का होता है। अगर आप कोई प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता चाहते हैं, विशेष रूप से छात्र जो होते हैं उन्हें जो है माँ ब्रह्मचारिणी की आराधना करनी चाहिए। उनकी कृपा से बुद्धि का विकास होता है, नौकरी और साक्षरता में सफलताएं मिलती है माँ ब्रह्मचारिणी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा तपस्वी वेश में होती हैं तथा वो सभी प्रकार की सिद्धियों को भी प्राप्त करवाती हैं। तो आप जो है माता रानी को द्वितीय दिन जो है भोग लगाइए और कोई भी मौसमी फल जो मीठे हों इस बात का ध्यान रखें, खट्टे फल नहीं होने चाहिए, इनका आप भोग लगाकर जो है अपनी मनोकामनाओं की प्राप्ति करवा सकते हैं। इसके अलावा द्वितीय दिन चंद्र घंटा के नाम से प्रसिद्ध है। कई बार जीवन में बहुत अशुभ ग्रहों की वजह से हमें काफ़ी मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं हम पर जो है, क्योंकि नवग्रह शांति नहीं होगी तो आपके जीवन में आपको जो है क्रूर ग्रह हमेशा परेशान करते हैं। तो उन सभी से मतलब छुटकारा पाने के लिए जीवन रूपी आकाश में संकट के बादल जब बहुत ज़्यादा खिर जाते हैं, तब आपको ऐसे समय में जो है माँ चंद्रघंटा की आराधना करनी चाहिए। इन्हें जो है आप मखाने की खीर का भोग लगाएं। मखाने की खीर से माता रानी बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। आप घर पर भी लगा सकते हैं या आसपास अगर कोई माता दुर्गा का कोई मंदिर हो तो वहाँ पर जाके आप खीर घर से बनाकर ले जाइए और उसके अलावा जो है वहाँ जितने भी लोग बैठे हों उन्हें आप ये प्रसाद स्वरूप ज़रूर बांटिए। आप देखेंगे आपके जीवन में कितना भी कोई पाप ग्रह या क्रूर ग्रह आपको परेशान कर रहा है, बिना उसकी शांति किए भी आपको जो है माता रानी की कृपा से बहुत ही जल्दी आपको जो है छुटकारा मिलेगा और आपके ग्रह जो है शांत हो जाएंगे। इसके अलावा चतुर्थ दिन यानी चौथा दिन जो होता है माँ कुष्मांड के नाम से प्रसिद्ध है। आप इस दिन जो है अनार के रस का भोग लगाएं। अनार का रस ले सकते हैं, अनार के दाने ले सकते हैं। और मैं फिर से यही कहूँगी, अगर आसपास कोई मंदिर होता है तो वहाँ पर जाके छोटी कन्याओं को और लोगों को जो है आप अपने घर से ही लेके जाएं, मनोकामना मांग कर जाएं माता रानी के दरबार में। और उसके अलावा वहाँ जाकर जो है आप ये प्रसाद बांटें तो आप देखेंगे आपके जीवन में जो है अपने आप ही चीज़ें आने लगेंगी। तो चौथा दिन जो होता है, अगर आपको संतान का सुख प्राप्त नहीं हो रहा है, विवाह के कई वर्ष के बाद भी जो है आपको संतान का सुख नहीं प्राप्त हो रहा है, तो माता रानी की आराधना करने से आपको जो है संतान का सुख प्राप्त होता है। पुत्र पौत्र संतान परंपरा हमेशा जीवन में बनी रहती है। तो आपको जो है चौथे दिन पूजा आराधना करके अनार के रस का जो है दान करना चाहिए या अनार जो है वितरित करना चाहिए महिलाओं को, छोटी कन्याओं को, तो आपके जीवन में आपको जो है बहुत जल्दी संतान सुख की प्राप्ति होगी। इसके अलावा आप जो है पंचम दिन जो है ना पांचवा दिन होता है, अगर आप चाहते हैं कि वाक पटुता में आपकी बहुत ज़्यादा प्रभाव हो जाए, ये सभी उनके लिए है जो व्यापारीगण हैं, जो व्यापार करते हैं, जिनका लोगों के साथ जो है बातचीत से ही मसला जो है हल होता है, वकील होते हैं या जो आ, लोगों की सुलह कराते हैं या जिनको जो है बातचीत जो मेन होती है जिनके व्यवसाय में, या बुद्धि जो जिन्हें बहुत ज़्यादा प्रयोग में लानी होती है, उन्हें जो है माता स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए। जो लोग मीडिया से जुड़े हुए हैं, पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, पत्रकार हैं, उनके लिए भी जो है माता चमत्कार के रूप में उभर कर आती हैं। वो उन्हें इतना ज़्यादा बातचीत का एक लहजा देती हैं या बातचीत में इतना वशीकरण देती हैं कि लोग जो है प्रभावित होते हैं। तो आप जो क्या करेंगे, नवरात्रि में जला रहे अखंड जोत जो होता है उसी के सामने आप जो है माता स्कंद माता को याद करते हुए हलवे का भोग लगाएंगे। हलवा जो होगा आप सूजी का हलवा ले लीजिए तथा इसमें किशमिश नहीं मिलाएंगे, आप इस बात का ध्यान रखें। आप इलायची मिला सकते हैं, आप चारोली मिला सकते हैं, आप जो है काजू मिला सकते हैं, परंतु आपको जो है किशमिश नहीं मिलाना है। और शक्कर भी जो होगी सफ़ेद शक्कर का प्रयोग करें, ब्राउन शुगर का यूज़ नहीं करेंगे आप इस हलवे में। आप देखेंगे कितनी जल्दी जो है आपको फ़ायदा मिलने लगेगा। इसके अलावा अष्टम माँ कात्यायनी का दिन होता है। लंबे समय से अगर वैवाहिक जीवन में कष्ट हो रहा है, नौबत जो है तलाक तक आ गई है या फिर वैवाहिक सुख नहीं मिल रहा है, कोर्ट केस बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, तो माँ का, कात्यायनी की पूजा करना आपके लिए सौभाग्य की बात होगी। माता रानी को आप नारियल के लड्डुओं का भोग लगाएं और आपके जीवन में आपको जो है जैसे कोर्ट केस से रिलेटेड कोई मसला है या वैवाहिक जीवन से लेकर कोई मसला है तो वो बहुत जल्दी जो है सुलह हो जाएगी। अब आप माता काल रात्रि जो सप्तम दिन होता है या सप्तमी होती है, बहुत ही विशेष होती है नवरात्रों में। इस दिन जो है आप अपने मंत्रों की सिद्धि, तंत्रों की सिद्धि या अपने यंत्रों की सिद्धि कर सकते हैं, उन्हें प्राप्त कर सकते हैं। कई प्रकार से आपको जो है हर चीज़ का जो ज्ञान है वो प्राप्त होता है। माँ कालरात्रि जो है आपको निडर बनाती है, भय से मुक्ति दिलवाती है। दुश्मनों से जब आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, विरोधी आप पर जो है बहुत ज़्यादा परेशानी करते हैं आपके लिए, तो माता कालरात्रि की पूजा करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त मानी जाती है तथा हर प्रकार की शत्रु बाधा से आपको मुक्ति प्राप्त होती है। माँ कालरात्रि जो है बहुत ही ज़्यादा प्रेम वाली हैं। अगर आप उन्हें बहुत प्रेम से पुकारते हैं तो माता रानी जो है आपकी हर मनोकामना की पूर्ति भी करती है तथा सभी प्रकार के भयों से आपको मुक्त करती है। तो माता कालरात्रि जो है सिर्फ और सिर्फ शहद के भोग से ही प्रसन्न हो जाती हैं। सप्तमी वाले दिन मैं सभी से कहूँगी कि आप जो है सप्तमी के दिन शहद का भोग माता रानी को ज़रूर लगाएं। इससे आपको सौंदर्य की भी प्राप्ति होती है, बुद्धि की भी प्राप्ति होती है। साथ ही साथ सप्तमी के दिन अगर आप लगाते हैं तो आपको राहु केतु इन दोनों के ही दुष्प्रभावों से छुटकारा मिलता है। कहीं ना कहीं शनि दोष से भी मुक्ति मिलती है, क्योंकि माता कालरात्रि की पूजा से जो है शनि दोष भी जो है आपके शांत होते हैं। तो सप्तमी का दिन नवरात्र में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, सभी प्रकार की विद्याओं के लिए भी, शत्रु शांति के लिए भी तथा जीवन में उन्नति के लिए भी। तो इस दिन केवल आप जो है शहद का भोग लगाएं। घर के आसपास अगर कोई माँ कालरात्रि या माता काली का कोई अगर आपके मंदिर है तो वहाँ ज़रूर जाके दर्शन प्राप्त करें। अगर दर्शन नहीं कर सकते हैं तो घर पर ही मैं कहूँगी कि आप इस दिन पूजा आराधना करके जो है माता रानी को शहद का भोग लगाएं। इसके अलावा महागौरी अष्टम यानी अष्टमी वाले दिन महागौरी की आराधना की जाती है। आपके मन में अगर ऐश्वर्य की प्रसिद्धि पाने की इच्छा है तो आठवें दिन महागौरी की आराधना करें। इनकी कृपा से भक्ति जो व्यक्ति है वो सभी सुखों को प्राप्त करता है, ऐश्वर्य का भागी होता है, रूप का, सौंदर्य का प्राप्ति होती है। मन में तथा कई बार जो है द्वेष चलता है, गुस्सा बहुत आता है, तो अष्टम दिन महागौरी की आराधना करने से आपको शांति प्राप्त होती है। माता रानी को साबूदाने की खीर बहुत प्रिय होती है, तो साबूदाने की खीर जो है भोग लगाकर मंदिर में जाकर दान करें, लोगों को खिलाएं, या फिर आप जो है कन्याओं को भोग स्वरूप साबूदाने की खीर ज़रूर बनाकर जो है आपको देनी चाहिए। वहीं नवम दिन सिद्धिदात्री का दिन माना जाता है। अगर आप अपनी इच्छा को पूरा करना चाहते हैं तो नौ दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा करें। माता की कृपा से आपकी हर प्रकार की इच्छा पूर्ति होगी। सर्व मनोकामना पूरक जो है नवा दिन माना जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा सिद्धि देने वाला होता है। आप जो है पायस का भोग लगाएंगे, ये जो है भोग आपको आसानी से नवरात्र के समय पर प्राप्त हो जाता है तथा इस भोग को लगाकर आप अपने जीवन में सभी प्रकार के ऐश्वर्य की तथा सिद्धियों की प्राप्ति करते हैं। और बहनों, अगर आप मंत्रों का उच्चारण नहीं कर सकते हैं तो भोग मैंने आपको बता दिए हैं, आप उसी जो है उसका प्रयोग करके भी अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकते हैं। जो भी आप प्रसाद स्वरूप लेकर जाए माता रानी के लिए, अपने घर पर ही बनाए, किचन को साफ करके बनाए और अपनी मनोकामना कहते हुए माता के मंदिर में जो है ये आप अर्पित कर सकते हैं, या फिर आप ये कार्य अपने घर पर भी कर सकते हैं। उसके बाद में जो है जितने भी लोग आपके आसपास रहते हैं या जो भी रहते हैं, मेहमान अगर आते हैं तो उन्हें इसका भोग लगाइए, तो आपके जीवन में आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति बहुत ही जल्दी हो जाएगी। तो मैं आशा करती हूँ आज के वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।